Hello everyone, welcome to KNOWLEDGE PLUS। इस वीडियो में हम the nationalist movement in Indo China को mcq के माध्यम से सॉल्व करने जा रहे हैं, मतलब कुछ चैप्टर को रिवाइज करने जा रहे हैं जो मेनली फोकस होगा ntse exam के लिए और भी डिफरेंट एग्जाम जहाँ पे world history के बारे में पूछा जाता है, वीडियो बेनिफिशियल होगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। इसके पहले एक वीडियो इसी चैप्टर का आया है, तो फर्स्ट वीडियो ये सेकंड वीडियो है। यदि आपको वीडियो नहीं देखें तो जाकर जरूर देखें। तो सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे है, which of the following statement about French Vietnam are correct, है ना। फ्रेंच इन वियतनाम के बारे में कौन सा स्टेटमेंट इसमें से सही है ये हमको बताना है। तो पहला यह स्टेटमेंट है कि the Vietnamese teachers generally twisted the school curriculum given by the French, the student protested the undue dominance by the colons, the Annales the student was a French journal for enlisting the student support, the French has to counter the Chinese influence. हमको बताना है कि इसमें से कौन सा ऑप्शन जो है सही है। तो जैसा कि यदि आपको कुछ भी मतलब कि सिर्फ इतना पता हो कि थर्ड ऑप्शन गलत है, ठीक है, यदि इतना भी पता हो कि थर्ड ऑप्शन गलत है तो हम यहाँ से सही कर सकते हैं। तो थर्ड ऑप्शन जहाँ जहाँ हम काट देंगे तो हमारा सही आंसर हो जाएगा टू। तो फर्स्ट का सही आंसर होगा टू, ठीक है। The Annales journal was a वियतनामी journal not the French, ठीक है। यहाँ पे बताया गया कि अना-, अनानीज जो था वो फ्रेंच जर्नल था, तो एक वियतनामी जर्नल था, ठीक है। तो इसलिए ऑप्शन एक गलत होता है। थर्ड ऑप्शन जहाँ का काट देंगे तो एलिमिनेशन लगा करके हमारा आंसर आ जाएगा टू। तो इस तरीके से भी बना सकते हैं। यदि हमको चारों स्टेटमेंट नहीं पता हो, कोई एक भी पता हो तो हम लोग इसे सही कर सकते हैं। Next, arrange the following events in descending order with the regarding to nationalist movement in Indo China. Indo China में nationalist movement जो हुआ था उसके रिगार्डिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है, ठीक है। डिसेंडिंग यानी कि जो बड़ा है पहले आता है, मतलब कि जो सबसे पहले हुआ था वो असेंडिंग ऑर्डर में, मतलब इस तरह से अरेंज करेंगे तो हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पे। जैसे देखते हैं कब हुआ था, तो creation of Indo China union ये हुआ था 1887 में, ये हुआ था 1887 में इंडो चाइना यूनियन का creation. Formation of communist party in Vietnam ये हुआ था 1930 में, ये हुआ था 1930 में, ठीक है। पेरिस पीस ट्रीटी ये कब हुआ था, तो ये नाइनटीन फोर्टी, ए, 1975 में हुआ था, ठीक है। पेरिस पीस ट्रीटी 1975 में हुआ था। और declaration of independence by Ho Chi Minh ये 1945 में हुआ था, ठीक है। तो ये हुआ था 1945, पेरिस पीस ट्रीटी हो गया 1975, ठीक है। ए, formation of communist party in Vietnam ये हो गया 1930 और ये हो जाएगा 1887, ठीक है। तो इसका सही आंसर यदि देखा जाए तो हो जाएगा 1 2 4 3, है ना। सबसे पहले 1, फिर हुआ 2, फिर हुआ 4, उसके बाद हुआ 3, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 4। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, match the following table and choose the correct response, ठीक है। यहाँ पे ईयर दिया है, यहाँ पे उस ईयर में क्या हुआ था ये बताया गया है। तो जैसे 1910 में क्या हुआ था, तो 1910 में जो हो जाएगा completion of trans Indo China rail network, तो फर्स्ट का हो जाएगा 3। 1930 में क्या हुआ था, तो 1930 में formation of communist party of Vietnam, यहाँ पे हम लोग अभी पढ़े है ना, तो बी का हो जाएगा 4।
और 1907 में क्या हुआ था? तो establishment of Tonkin free school. और 1887 में क्या होता? Formation of French Indo China. तो इसका सही आंसर हो जाएगा वन, थर्ड का हो जाएगा वन। क्वेश्चन नंबर फोर है, consider the following statement and identify correct response. ठीक है, दो स्टेटमेंट यहाँ पे दिया है। Schools became an important place for political and cultural battles in Vietnam under the French rule. ठीक है, स्कूल जो है एक इंपॉर्टेंट प्लेस हो गया था किस लिए? पॉलिटिकल और कल्चरल बैटल के लिए, ठीक है, फ्रेंच रूल के अंदर वियतनाम में। Teachers didn't blindly follow the curriculum but sometime modified the text and criticise what was stated. ठीक है, तो ऐसा मतलब कि यहाँ पे स्टेटमेंट वन और टू दिया है और इसमें बोला गया कि कौन सा सही कौन सा गलत है और ये क्या एक्सप्लेन करता है, तो हाँ एक्सप्लेन करता है, फोर का हो जाएगा थ्री, दोनों स्टेटमेंट सही है। और स्टेटमेंट टू जो है स्टेटमेंट वन का एक्सप्लेन है, मतलब कि स्कूल में बैटल क्यों होता था, कल्चरल और पॉलिटिकल बैटल क्यों होता है, क्योंकि जो टीचर थे जो स्कूल जो मतलब बुक में लिखा रहता था उसको नहीं पढ़ाते थे, बल्कि उसको कुछ अपने तरफ से मॉडिफाई करते थे और क्रिटिसाइज करते थे। जो बुक में लिखा गया है उसको ना पढ़ा करके वहाँ का जो कल्चर है उसको क्रिटिसाइज करते थे, इसलिए एक स्कूल जो है बैटल ग्राउंड की तरफ हो गया था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा थ्री। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव है, consider the following statement with respect to national movement in South East China, sorry South East Asia. तो यहाँ पे हो जाएगा Ho Chi Minh reorganise the national group as Vietnamese Communist Party nineteen thirty. दूसरा ऑप्शन है कि Gandhi ji began the salt march from Sabarmati Ashram to Dandi and manufacture handful of salt to black colonial. तो ये तो सही है, फाइव का मतलब दूसरा क्वेश्चन तो सही है, ये तो काफ़ी सिंपल है। फर्स्ट यहाँ पे गलत है, Ho Chi Minh Trail form the backbone of the Vietnamese in their struggle for freedom, unification and during US attack, है ना, यूएस अटैक अटैक। तो यहाँ पे लिखा है कि reorganise the nationalist group as Vietnamese Communist Party, ये गलत है, है ना। तो इसका सही आंसर हो जाएगा टू ओनली, यानी कि फाइव का हो जाएगा two. Consider the following statement, six के बारे में यहाँ पे है, तो Ho Chi Minh was the chairman Democratic Republic of Vietnam, बिल्कुल सही है। Next he founded the Vietnamese Communist Party, ये भी सही है। He took control of South Vietnam after Vietnam split, ये भी सही है। He gave help the National Liberation Front, ये गलत है, यानी कि ए बी सी तीनों सही है, सिक्स का हो जाएगा फर्स्ट। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि which of the following movement is not true regarding the हुआ हुआ मूवमेंट या हुआ हुआ मूवमेंट, जो भी आप इसको प्रोनाउंस कर सकते हैं। तो कौन सा इसमें से सही नहीं है ना, नॉट ट्रू पूछा जा रहा है, ट्रू नहीं पूछा जा रहा है, ध्यान दीजिएगा। तो ऑप्शन है कि पहला कि it criticise useless expenditure and sale of child brides, ये सही है। It oppose gambling and use of alcohol, ये भी सही है। It is founder of Huynh Phu So, ये भी सही है। लेकिन एक गलत है कि it motivated the Vietnamese to kill Catholic missionaries, ये गलत है। तो ये गलत है तो हमसे गलत ही तो पूछा जा रहा है यहाँ पे, तो इसका सही आंसर हो जाएगा थर्ड। ठीक है, व्हाट इज नपाल्म है ना, या नापलम जो भी उसको पढ़ सकते हैं, ये क्या है? तो एक केमिकल वेपन था जो बहुत सारे विलेज और जंगल को डिस्ट्रॉय कर लिया था, इसमें कई सारे सिविलियन भी मरे थे। तो ये यूएस के द्वारा केमिकल वेपन था। Chemical weapon which US use to attack in the war, इसका नाम था napalm, N A P A L M.
क्वेश्चन नंबर नाइन है कि who was refer to as colon in Vietnam, Vietnam में कोलोन किनको बोला जाता था? एट का सही आंसर जाएगा वन, यहाँ पे ऑप्शन नहीं बताए थे। नाइन क्या क्या हो जाएगा, यहाँ पे पूछा जा रहा है कि कोलोन क्या होता था, तो फ्रेंच उनको, सॉरी कोलोन उनको बोलते जो फ्रेंच बोलते थे, तो French citizens living in Vietnam, तो जो वियतनाम में फ्रेंच बोलने वाले लोग रहते थे या फ्रेंच सिटीजन थे उनको जो है कोलोन बोला जाता था, है ना, the French citizen living in Vietnam. Question number ten है कि which of the following was the reason behind the protest in Saigon native girl school 1926। 1926 में वियतनाम में एक सैगोन नेटिव गर्ल्स स्कूल था, वहाँ पे प्रोटेस्ट का क्या रीजन था, ठीक है। तो इसका ये फर्स्ट ही ऑप्शन हो जाएगा expulsion of Vietnamese girl from the school, है ना, स्कूल से एक्सपल्सन जो हो रहा था वियतनामीज गर्ल का, उसके कारण से प्रोटेस्ट हुआ था, ठीक है। तो इस तरीके से जो है इंडो चाइना का दो वीडियो समाप्त हो यहाँ पे। यदि वीडियो पसंद है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।